Hello and welcome everyone. आज हम पढ़ेंगे क्लास सेवेंथ का लाइट चैप्टर। चैप्टर को शुरू करने से पहले ज़रा मोटू लाल के क्लासरूम में चलते हैं। हेलो बच्चों, कैसे हो? मोमो खाता हूँ चटनी लगाकर। अरे सर, मुझे एक डाउट था। आज जब मैं स्कूल आ रहा था तो रास्ते में मैंने एक एम्बुलेंस को देखा। उस एम्बुलेंस के ऊपर एम्बुलेंस उल्टा लिखा हुआ था। आखिरकार ऐसा क्यों था सर?
<laughs> अरे अरे मोटू लाल, तुमने किससे सवाल पूछ लिया? मोमो सर को कुछ भी नहीं पता। मन्नू भैया से पूछो, वही बताएँगे सही आंसर।
बिल्कुल मोटू लाल और चीकू, तुम्हारे इस सवाल का जवाब इस चैप्टर के अंदर तुम्हें मिल जाएगा। लेकिन सबसे पहले हमें ये जानना पड़ेगा कि लाइट होती क्या चीज़ है। बहुत सिंपल है, लाइट क्या होती है? लाइट एक रेडिएशन होती है या फिर एक ऐसी फॉर्म ऑफ एनर्जी होती है जिसकी हेल्प से हम आसपास की चीज़ें देख पाते हैं। लाइट की हेल्प से हम आसपास के सराउंडिंग को देख पाते हैं। और लाइट हमेशा ट्रैवल करती है स्ट्रेट लाइन के अंदर। अब यहाँ पर देखो, इस बच्चे ने क्या करा, एक पाइप को पकड़ा बिल्कुल सीधा, तो यहाँ पर इसको बिल्कुल सीधे इस कैंडल की लाइट दिख रही थी। जैसे ही इसने इस पाइप को मोड़ा, इस कैंडल की लाइट इसे दिखना बंद हो गई। तो इस चीज़ से हमें पता चलता है कि लाइट हमेशा कैसे ट्रैवल करती है, स्ट्रेट लाइन के अंदर। अब I hope आपको क्लियर होगा कि what is a light. Next है रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट। जब भी लाइट किसी भी ऑब्जेक्ट के पास आती है तो या तो वो एब्जॉर्ब होगी या फिर रिफ्लेक्ट बैक। जैसे कि ये माइक है, इसके ऊपर देखो मैंने लाइट डालने की कोशिश करी तो क्या होगा, दो चीज़ें हो सकती है, या तो लाइट एब्जॉर्ब होगी या फिर रिफ्लेक्ट बैक होगी। अभी हमने दो चीज़ें समझी, या तो कोई भी ऑब्जेक्ट लाइट को रिफ्लेक्ट बैक करेगा या फिर एब्जॉर्ब करेगा, ये दोनों चीज़ें हमने समझ ली। लेकिन जब भी लाइट रिफ्लेक्ट बैक होगी तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस इमेज के अंदर कैसे यहाँ पर लाइट को थ्रो कराया हमने और मिरर से रिफ्लेक्ट होने के बाद इसकी डायरेक्शन चेंज हो रही है। जब भी रिफ्लेक्ट बैक होगी तो इसकी डायरेक्शन बदल जाएगी। ये कोई ऐड नहीं है, आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन देनी है। एजुकेशन को इजी और अफोर्डेबल बनाने के लिए हमने एक इंपॉर्टेंट स्टेप लिया है। आपके लिए हमने रेडी करा है स्पेशल कंटेंट जो आपके एग्जाम में बहुत हेल्प करेगा। इसमें आपको मिलेंगे चैप्टर वाइज टेस्ट पेपर, हर चैप्टर के नोट्स, साथ में कंबाइंड टेस्ट पेपर्स और प्रायोरिटी डाउट क्लियरिंग। इसके साथ साथ और भी बहुत सारे बेनिफिट्स आपको मिलने वाले हैं सिर्फ और सिर्फ 299 के मेंबरशिप प्राइस में। सब्सक्राइब के साथ में ज्वाइन के बटन पे क्लिक करके आपको ये मेंबरशिप परचेज करनी है। ये प्राइस लिमिटेड टाइम के लिए है। अरे वाह भैया, इतने कम प्राइस में इतनी सारी चीजें, मैं तो अभी मेंबर बन जाता हूं।
अब बात करते हैं मिरर की। आप सब मिरर के बारे में क्या जानते हो? अरे भैया, मिरर के बारे में तो मैं बहुत कुछ जानता हूँ। स्कूल जब भी आता हूँ तो मिरर के अंदर ही तो अपने बालों को अच्छे से कॉम्ब करके आता हूँ। अरे तुम लोग बस मिरर एक ही चीज़ को समझते हो, बट एक्चुअली में साइंस के अकॉर्डिंग मिरर क्या चीज़ होती है? मिरर वो हर एक चीज़ होती है जिसका सरफेस शाइनी होता है। आसान भाषा में समझें तो हर एक चीज़ जो कि लाइट को रिफ्लेक्ट बैक करती है वो मिरर कहलाती है। जैसे कि ये फ़ोन, अब इस फ़ोन की स्क्रीन पे आप देख रहे हो कि लाइट आ रही है तो वो रिफ्लेक्ट बैक हो रही है, तो इसको मैं क्या बोल सकता हूँ? मिरर। साइंस के अकॉर्डिंग इसको मैं मिरर बोल सकता हूँ। इसी तरीके से आपकी कोई टेबल होगी जो कि काफ़ी शाइनी सरफेस होगा उस टेबल का, उससे लाइट रिफ्लेक्ट बैक हो रही है तो वो भी एक मिरर कहलाएगा। ठीक है, अब जो आप मिरर के अंदर रेडी होते हो सिर्फ वही मिरर नहीं होता, याद रखना है साइंस के अकॉर्डिंग एनीथिंग जिसका शाइनी सरफेस है और जो लाइट को रिफ्लेक्ट बैक करे वो मिरर है। A mirror that has a plane surface is called a plane mirror. एक मिरर जिसका प्लेन सरफेस होता है, देखो कुछ इस टाइप का हमारे घर में जो मिरर लगा होता है उसका जनरली प्लेन सरफेस होता है, तो उसे हम लोग बोलते हैं प्लेन मिरर। अच्छा, कुछ ऐसे भी मिरर होते हैं जो कि कर्व्ड होते हैं, ये देखो मुड़ा हुआ सा मिरर है ये, तो इसको क्या बोलेंगे हम लोग? कर्व्ड मिरर। ऐसा मिरर जिसके अंदर ऐसे बल्जेस आउट हो रखे हो, ये जो बल्ज, ये जो चीज़ आप बाहर निकली हुई देख रहे हो ना, इसको बोलते हैं बल्जिंग आउट, ऐसे बाहर की तरफ निकला हुआ है तो इसको हम लोग बोलेंगे कर्व्ड मिरर। अब बात करते हैं इमेज की। What is an image? Image क्या चीज़ होती है? जब भी हम किसी भी चीज़ को मिरर के आगे रखते हैं तो मिरर क्या करता है, कुछ ना कुछ लाइट को रिफ्लेक्ट बैक करता है। जब वो लाइट को रिफ्लेक्ट बैक कर रहा होता है ना, तो उसके सामने जो चीज़ रखी होती है उसकी इमेज भी फॉर्म हो जाती है। अभी तक आप सबको इमेज से क्या पता चलता था? बहुत सारे बच्चे बोलेंगे सर हम तो Instagram में जो इमेज देखते हैं, व्हाट्सएप पे देखते हैं, हमें तो वो इमेज याद आ रही है। नहीं, इमेज यहाँ पर हम कौन सी इमेज की बात कर रहे हैं? जैसे हमने एक मिरर को रख दिया, उसके सामने एक कैंडल को रख दिया। यहाँ पर आप देख सकते हो डायग्राम में कि हमने एक कैंडल को रख दिया है, तो उसकी क्या फॉर्म हो गई मिरर के अंदर? इमेज फॉर्म हो गई। अच्छा, ये जो कैंडल है यहाँ पर हमारी, इसको मान लो ऑब्जेक्ट, और जो मिरर के अंदर इमेज फॉर्म हुई है उसको आप इमेज मान लो। तो अब इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस होगा ना, वो लगभग हमेशा सेम ही होगा। ऐसा लगेगा कि दोनों प्रॉपर एक ही दूरी पर रखी हैं। अब बात करते हैं इमेजेस कितने टाइप की होती है। दो टाइप की इमेजेस होती हैं, एक होती है इरेक्ट इमेज और दूसरी होती है इन्वर्टेड इमेज। अब इरेक्ट इमेज का मतलब क्या होता है? इरेक्ट का सबसे पहले मतलब होता है स्ट्रेट, यानी कि सीधा। अगर किसी भी मिरर के अंदर ऑब्जेक्ट यानी कि उसके सामने रखे जाने वाली चीज़ की सीधी इमेज बन रही है तो उसको बोलेंगे हम लोग इरेक्ट इमेज। मतलब ऐसा आपने एक मिरर लिया, उसके आप आगे आपने कैंडल को रख दिया, उसकी सीधी इमेज बन रही है तो इसको बोलेंगे हम इरेक्ट इमेज। अच्छा, उल्टी इमेज कैसी होती होगी? देखो बिल्कुल तो उल्टी इमेज यानी कि इन्वर्टेड इमेज, किसी भी मिरर के आगे आप किसी ऑब्जेक्ट को रख रहे हो और उसकी इमेज उल्टी बन रही है तो उसे बोलेंगे हम लोग इन्वर्टेड इमेज। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो एक मिरर है, यहाँ पर हमने इसके आगे कैंडल रखी तो इस कैंडल की कैसी इमेज बन गई, उल्टी बन गई, इसको बोल देंगे इन्वर्टेड इमेज। अच्छा, ऐसे मिरर हमें कहाँ देखने को मिलते हैं जिसमें उल्टी इमेज बनती है? बिल्कुल घर पे देख लो। आप अपने घर पर कभी भी स्पून को उठाना, उसके पीछे वाले साइड में देखना, आपको दिखेगा कि आपकी कैसी इमेज बन रही है, इन्वर्टेड यानी कि उल्टी इमेज बन रही है। जैसे इस बच्चे ने स्पून को पकड़ा हुआ था सीधे और इसकी इमेज कैसी बन गई, उल्टी, तो इसको बोलते हैं हम इन्वर्टेड इमेज। अब बात करते हैं लेफ्ट राइट इन्वर्जन की, यानी कि lateral inversion of the image. क्या आप कभी मिरर के आगे खड़े हुए हो? अच्छा, आज घर पे ही ट्राई करना मिरर के आगे खड़े होने में। जब आप खड़े होगे ना मिरर के आगे और अपना कौन सा हैंड रेस करोगे, मान लो लेफ्ट वाला हैंड आपने रेस करा तो कौन सा हाथ आपको मिरर के अंदर उठता हुआ दिखेगा, राइट वाला। देखो मिरर के अंदर कौन सा हैंड रेज हो रहा है इस बच्चे का, राइट, और यहाँ पर एक्चुअली में कौन सा हैंड रेज कर रहा है, लेफ्ट। इसी चीज़ को बोलते हैं हम लोग lateral inversion of the image, मतलब कि इमेज उल्टी बनती है मिरर के ऊपर। उल्टी मतलब ऐसे वाली उल्टी नहीं, मतलब बिल्कुल अपोजिट बनती है। जैसे आप सीधे हाथ उठाओगे तो उल्टा हाथ दिखेगा। अब यहाँ पर इस बच्चे ने लेफ्ट हैंड रेज करा था तो मिरर के अंदर कैसा दिख रहा है, राइट हैंड रेज होता हुआ दिख रहा है। तो इमेज क्या है, हमेशा मिरर के अंदर लेफ्ट राइट इन्वर्टेड फॉर्म होती है। मतलब अगर आप लेफ्ट हैंड रेज करोगे तो मिरर के अंदर क्या दिखेगा कि राइट हैंड रेज कर रहे हो। अब एक चीज़ तो हमें बिल्कुल क्लियरली पता चल गई है, अगर हम मिरर के आगे खड़े होंगे, अपना उल्टा हाथ ऊपर उठाएंगे तो मिरर के अंदर क्या दिखेगा कि हम अपना राइट हैंड ऊपर उठा रहे हैं। तो I hope ये चीज़ बिल्कुल क्लियर होगी। लेकिन इसका फ़ायदा क्या है? इस चीज़ को सबसे पहले तो हम लोग लेफ्ट राइट इन्वर्जन या फिर लेटरल इन्वर्जन बोलते हैं। फ़ायदा क्या है? इसका फ़ायदा है कि आपके एम्बुलेंस वाले क्वेश्चन का आपको जवाब मिल जाएगा। देखो, जब भी हम लोग एम्बुलेंस को देखते हैं तो उस पर एम्बुलेंस कुछ इस तरीके से लिखा होता है। अगर आपने नहीं नोटिस करा है, नहीं देखा है, तो आप देखना आपकी बार, तो आप देखोगे कि ऐसे क्यों लिखा होता है उल्टा। इसका रीज़न ये है कि जो भी कार आगे चला रहा होता है ना, उसे मिरर के अंदर कैसी इमेज दिखती है एम्बुलेंस की लिखी हुई, बिल्कुल सीधे वर्ड्स दिखाई देते हैं, तो वो समझ जाता है कि पीछे एम्बुलेंस आ रही है, उसके लिए रास्ता खाली कर देना चाहिए मुझे। तो I hope अब आपको क्लियर होगा कि एम्बुलेंस के ऊपर ऐसे उल्टे अक्षर क्यों लिखे होते हैं, वाई, जिससे कि आगे कोई भी गाड़ी चला रहा हो ड्राइवर, किसी की कार आगे हो एम्बुलेंस से, तो उसे कैसा दिखे एम्बुलेंस लिखा हुआ, बिल्कुल स्ट्रेट। अब ये स्ट्रेट क्यों लिखा हुआ दिख रहा है उसे, because of lateral inversion. Lateral inversion हमने देखा था ना कि मिरर के आगे कोई भी चीज़ होगी, वो अगर आप लेफ्ट रेज करोगे तो वो राइट हो जाएगी। तो इस तरीके से एम्बुलेंस को लिखा जाता है कि मिरर जो आगे होगा किसी भी कार का, उसमें क्या दिखेगा, ये एम्बुलेंस लिखा हुआ सीधा दिखेगा। The laws of reflection. अब बात करते हैं लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन की। लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन के बारे में समझने से पहले एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट करना पड़ेगा। एक लेजर लाइट ले लेते हैं और एक मिरर ले लेते हैं। अब इस लेजर लाइट को मिरर की तरफ पॉइंट करते हैं तो देखो यहाँ पर क्या हो रहा है, जो लेजर लाइट है वो क्या हो रही है, रिफ्लेक्ट हो रही है।
अब ये जो लेजर लाइट हमने पॉइंट करी है, ये जो इंसिडेंट रे बोलेंगे हम लोग इसे, जो लेजर लाइट जा रही है मिरर की तरफ उसे बोलेंगे इंसिडेंट रे। अच्छा सर, ये लेजर लाइट से आपने एक्सपेरिमेंट करा है तो इस वजह से आपने इसको क्या बोला है, लेजर लाइट की लाइट को इंसिडेंट रे। तो क्या सिर्फ ये लेजर लाइट के साथ ही एक्सपेरिमेंट होता है? नहीं, नॉर्मल बल्ब के साथ कर लो। जो नॉर्मल बल्ब से रोशनी मिरर की तरफ जा रही होगी उसे भी हम लोग क्या बोलेंगे, इंसिडेंट रे। अब मिरर के पास जाने के बाद क्या होगा, ये वाली लाइट क्या हो जाएगी, रिफ्लेक्ट। अब रिफ्लेक्ट होके जो लाइट हमें मिरर से निकलती हुई दिखेगी उसे बोलेंगे हम लोग रिफ्लेक्टेड रे। इंसिडेंट रे और रिफ्लेक्टेड रे अब आपको क्लियर होगा। इसके बाद हम लोग क्या करते हैं, इसके बाद हम लोग कुछ इमेजिनरी लाइन बना लेते हैं इस इंसिडेंट रे और रिफ्लेक्टेड रे के बीच में। अब ये जो हमने इमेजिनरी लाइन बनाई है, बस अपनी सोच से बनाई है, इसका नाम होता है नॉर्मल। अच्छा, नॉर्मल लाइन के साइड से हमें क्या देखने को मिल जाएगा, नॉर्मल लाइन के इस साइड में हमें क्या देखने को मिल रहा है, एंगल ऑफ इंसिडेंस, और इस साइड में एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। अच्छा, इसको एंगल ऑफ इंसिडेंस क्यों बोला है, क्योंकि यहाँ से हमारी इंसिडेंट रे आ रही है और यहाँ पर फिर हमारी रिफ्लेक्टेड रे जा रही है, तो इस वजह से नॉर्मल और रिफ्लेक्टेड रे के बीच वाली जगह को हमने बोल दिया angle of reflection. I hope बिल्कुल क्लियर होगा। तो कोई भी लाइट जो मिरर की तरफ जाती है उसे बोलते हैं इंसिडेंट रे, कोई भी लाइट जो मिरर से रिफ्लेक्ट होती है उसे बोलते हैं रिफ्लेक्टेड, रिफ्लेक्टेड रे। और इंसिडेंट रे और रिफ्लेक्टेड रे के बीच में जो हमारी इमेजिनरी लाइन होती है उसे नॉर्मल बोलते हैं। लेकिन क्या हम एग्जाम में भी ऐसे डायग्राम बनाएंगे? नहीं, एग्जाम में इस तरीके से डायग्राम बना सकते हो। मिरर को आप ऐसे दिखा दो, इंसिडेंट रे को ऐसे दिखा दो, रिफ्लेक्टेड रे को ऐसे दिखा दो, बीच में नॉर्मल लाइन ड्रॉ कर दो। बहुत ही सिंपल है ये तो। फटाफट आप अभी तुरंत के तुरंत अपनी नोटबुक के अंदर इस डायग्राम को बना लो। अब हम देखते हैं टाइप्स ऑफ रिफ्लेक्शन के बारे में। देखो, टाइप्स ऑफ रिफ्लेक्शन मतलब कि लाइट गई और मिरर से रिफ्लेक्ट हुई। अब मिरर से रिफ्लेक्ट होती है जब भी लाइट, तो डिपेंड करता है कि मिरर किस टाइप का है, सरफेस किस टाइप का है मिरर का। अगर मिरर का जो सरफेस है वो कैसा है, वो बिल्कुल स्मूथ है, तो रिफ्लेक्शन कैसी होगी, रेगुलर। जरा देखो यहाँ पर इंसिडेंट रे गई, स्मूथ सरफेस था, प्लेन मिरर था, तो यहाँ पर स्मूथ सरफेस होने के कारण जो रिफ्लेक्टेड रे हैं वो भी स्ट्रेट पास हो गई। लेकिन यहाँ पर क्या था, डिफ्यूज्ड रिफ्लेक्शन था। डिफ्यूज्ड रिफ्लेक्शन का मतलब क्या, अभी देखते हैं। अगर यहाँ का जो सरफेस था इस मिरर का, ये ऊबड़ खाबड़ था, इर्रेगुलर अगर हम लोग बोलें, इसको क्या बोलेंगे हम लोग, इर्रेगुलर या फिर रफ। ये सरफेस कैसा था, इर्रेगुलर या फिर रफ। इर्रेगुलर और रफ सरफेस होने के कारण इस मिरर का जो भी हमारी इंसिडेंट रे थी वो गई, और फिर जो रिफ्लेक्टेड रे निकली, कोई इधर को जा रही है, कोई उधर को जा रही है, कोई बीच में जा रही है, प्रॉपरली जैसे ही रेगुलर रिफ्लेक्शन होनी चाहिए वैसी रिफ्लेक्शन नहीं हो रही। आई बात समझ में आपको? तो यहाँ पर मिरर के ऊपर बेसिकली डिपेंड करता है कि रिफ्लेक्शन कैसी होगी। अगर स्मूथ सरफेस है मिरर का तो रिफ्लेक्टेड रे हमें कैसी देखने को मिलेंगी, ये देखो बिल्कुल स्ट्रेट।
लेकिन अगर मिरर का सरफेस रफ है या फिर इरेगुलर, ऐसा ऊबड़ खाबड़ सा सरफेस है, ये देखो मिरर का, तो क्या होगा, जो इंसिडेंट रे होगी वो तो स्ट्रेट जाएंगी, लेकिन जो रिफ्लेक्टेड रे होगी कोई इधर को जाएगी, कोई उधर को जाएगी, कोई बीच में से जाएगी, डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शंस में जाएंगी। क्लियर होगा अब आपको, आई होप। तो अब हम देखते हैं रेगुलर रिफ्लेक्शन के बारे में। रेगुलर रिफ्लेक्शन के अंदर क्या हो रहा है, जब भी मिरर का सरफेस स्मूथ है तो जो भी इंसिडेंट रे आ रही है वो आसानी से रिफ्लेक्ट बैक हो जा रही है। डिफ्यूज्ड रिफ्लेक्शन या फिर इरेगुलर रिफ्लेक्शन भी बोलते हैं हम इसे। इसके अंदर क्या हो रहा है, जो भी इंसिडेंट रे आ रही है वो जब मिरर से रिफ्लेक्ट हो रही है तो कोई इधर जा रही है, कोई उधर जा रही है। बहुत ही सिंपल है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं इमेजेस कितने टाइप की होती है। दो टाइप की इमेज होती है, एक होती है रियल, एक होती है वर्चुअल। देखो वर्चुअल को हम लोग फेक इमेजेस भी बोलते हैं। फेक है मतलब असली की इमेज नहीं बन रही, रियल इमेज मतलब जैसा ऑब्जेक्ट है वैसी ही इमेज बन रही है, तो इसको बोलेंगे हम लोग रियल इमेज। अच्छा, रियल इमेज कब बनती है? जब लाइट रे रिफ्लेक्ट होती है और सेम पॉइंट पर मिल जाती है। सर ये वाला पॉइंट हमें बिल्कुल क्लियर नहीं हुआ, तो ये वाला पॉइंट बिल्कुल क्लियर करना भी नहीं है, ये बड़ी क्लास में आपको समझना है, बट अभी के लिए आपके पास ये डेफिनेशन मैंने दे दी है। इसको हम लोग एक स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं और हमेशा इन्वर्टेड होती है रियल इमेज। अच्छा, वर्चुअल इमेज क्या होती है? वर्चुअल इमेज हमारी नकली इमेज होती है। इसके अंदर जो इमेज है वो क्या होती है कि जो लाइट रेज होती है ना वो रिफ्लेक्ट हो जाती हैं और डाइवर्ज हो जाती हैं सेम पॉइंट पे, और इसको हम लोग स्क्रीन के ऊपर नहीं देख सकते। वर्चुअल इमेजेस हमेशा इरेक्ट यानी कि सीधी होती हैं, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो। आसानी से समझते हैं इसको डायग्राम के थ्रू। फेक इमेज ये क्यों है? देखो फेक इमेज ये इसलिए है क्योंकि यहाँ पर जो आप ये जलती हुई कैंडल को देख रहे हो कितनी छोटी सी और इसमें कितनी बड़ी सी दिख रही है। रियल इमेज जितनी कैंडल का साइज़ है उतना ही कैंडल का साइज़ हमें एक इस पे मिरर पे दिखेगा, और एक यहाँ पर हमने क्या लिया, एक स्क्रीन लिया, इस पर दिखेगा, तो इसको हम लोग बोलेंगे रियल इमेज, ठीक है। लेकिन इन दोनों में सर हमें समझना क्या है ज़्यादा अच्छे से, बस ये समझना है कि रियल इमेजेस क्या होती है, जो ऑब्जेक्ट होता है वैसी की वैसी होती हैं, और जो वर्चुअल इमेजेस होती है वो ऑब्जेक्ट को या तो बहुत बड़ा दिखा देती हैं या ऑब्जेक्ट को बहुत छोटा दिखा देती हैं। क्लियर है? वर्चुअल इमेज मतलब फेक इमेज। बात करते हैं स्पेरिकल मिरर की। स्पेयर जैसी शेप का होता है ये मिरर। अच्छा, स्पेरिकल मिरर से ही हमें और दो टाइप के मिरर मिल जाते हैं। स्पेरिकल मिरर को अगर हम टू पार्ट्स के अंदर कट कर लें, हमने इसको टू पार्ट्स के अंदर कट कर लिया। अब यहाँ पर ये जो रेड वाली साइड थी ना इस मिरर की, इसको हमने बोल दिया कॉन्केव, इसको बोल दिया कॉन्वेक्स। लेकिन क्यों बोल दिया, किस वजह से बोल दिया, जरा देखते हैं। तो कॉन्केव मिरर, अब देखो ध्यान देना, ये जो केव होता है, केव क्या होता है आपको पता है, गुफा। गुफा कैसे होता है, गुफा का रास्ता ऐसा ऐसा अंदर जाने वाला, और इसकी भी शेप कैसी है, केव जैसी है, इस वजह से इस मिरर का नाम रखा है हमने कॉन्केव। ये कैसा होता है, स्पेरिकल मिरर होता है, इसकी जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस होता है वो अंदर की तरफ होता है, मतलब रिफ्लेक्ट कहाँ से होगी, कोई भी इंसिडेंट रे अंदर की तरफ से, रिफ्लेक्ट कहाँ से होगी लाइट, अंदर की तरफ से। तो कैसी शेप है इसकी, केव जैसी। तो याद रखना है कॉन्केव मतलब केव वाली शेप का मिरर।
अच्छा, दूसरा जो इमेज फॉर्म होती है कॉन्केव मिरर पे वो कैसी होगी, रियल या फिर वर्चुअल, या तो असली फॉर्म होगी या फिर नकली, या फिर वो इरेक्ट होगी या फिर इन्वर्टेड होगी। इरेक्ट मतलब या तो सीधी होगी या फिर उल्टी इमेज फॉर्म हो जाएगी इस पर। It can have the same size as that of the object, या तो जो इमेज फॉर्म होगी इस पे कॉन्केव मिरर पे वो बिल्कुल ऑब्जेक्ट के साइज की होगी, या फिर ऑब्जेक्ट का साइज कॉन्केव मिरर में बड़ा दिखेगा या फिर ऑब्जेक्ट का साइज छोटा दिखेगा। तो यहाँ पर हमने सारी चीज़ें पढ़ ली। कॉन्केव मिरर कैसी इमेज बनाता है, रियल और वर्चुअल दोनों, मतलब असली भी इमेज बना देता है, नकली भी बना देता है, सीधी भी बनाता है इमेज और उल्टी भी बनाता है। ऑब्जेक्ट का साइज बड़ा भी दिखा देता है, छोटा भी दिखा देता है और कभी-कभी तो ऑब्जेक्ट के जितना ही साइज भी दिखा देता है। अब बात करते हैं कॉन्वेक्स मिरर की। जब कॉन्केव मिरर के अंदर ये क्या थी, केव वाली शेप थी, अंदर रिफ्लेक्टिंग साइड थी, मतलब कोई भी लाइट पास कर रहे हो यहीं से रिफ्लेक्ट होगी। तो कॉन्वेक्स मिरर के अंदर क्या होगा, ये उल्टी वाली साइड में क्या होगी, रिफ्लेक्शन होगी। तो ये भी क्या है, कॉन्वेक्स मिरर के अंदर हमें क्या देखने को मिलता है कि, कि इसकी जो, इसकी जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस है वो कैसा है, कर्व्ड आउटवर्ड्स, बाहर की तरफ निकला हुआ है रिफ्लेक्टिंग सरफेस। कॉन्केव मिरर के अंदर रिफ्लेक्टिंग सरफेस क्या था, अंदर की तरफ, इसके अंदर क्या है, बाहर की तरफ, बाहर वाला, ठीक है। तो यहाँ पर देखो रिफ्लेक्टिंग सरफेस कैसा है और इसको बोलेंगे हम लोग कॉन्वेक्स मिरर। कौन कौन सी इमेज बनाता है कॉन्वेक्स मिरर? कॉन्वेक्स मिरर हमेशा वर्चुअल इमेज बनाएगा या फिर नकली, असली इमेज कभी नहीं बनाता। अपराइट यानी कि हमेशा सीधी इमेज बनाएगा, सीधी नकली, और हमेशा छोटी इमेज बनाएगा, मतलब जो ऑब्जेक्ट का साइज है उससे छोटी। जैसे ये फ़ोन का साइज है, कॉन्वेक्स मिरर के आगे मैं ले गया तो हमेशा इससे फ़ोन के साइज हमेशा छोटा दिखेगा मुझे कॉन्वेक्स मिरर के अंदर। कैसी इमेज बनाएगा, नकली बनाएगा और सीधी बनाएगा। Application of concave mirror, concave mirror को हम लोग कहाँ कहाँ पर यूज़ करते हैं। अच्छा, आपके घर में जो टीवी वगैरह देखते हैं ना, सैटेलाइट डिश लगी होती है, अभी मैं आपको दिखाता हूँ उसकी इमेज एक बार। कुछ इस टाइप की होती है सैटेलाइट डिश। अब इसकी जो शेप होती है ना, कुछ कुछ कॉन्केव मिरर से इंस्पायर्ड है, ठीक है। दूसरा, डेंटिस्ट लोग जो मिरर यूज़ करते हैं वो भी कैसा होता है, कॉन्केव मिरर होता है, ठीक है, जिससे कि वो पर्टिकुलर दांत को अच्छे से देख पाए, पर्टिकुलर टूथ को अच्छे से देख पाए। शेविंग के लिए जो मिरर, मिरर यूज़ होता है वो भी कॉन्केव मिरर होता है। अच्छा, किसी गाड़ी के आगे जो मिरर लगा होता है, आपने देखा ना गाड़ी के आगे जो लाइट्स लगी होती है उसके अंदर भी कौन सा मिरर यूज़ होता है, कॉन्केव। टॉर्चेस के अंदर भी कौन सा मिरर यूज़ होता है, कॉन्केव मिरर का इस्तेमाल होता है। अब बात करते हैं कॉन्वेक्स मिरर की। कॉन्केव मिरर इतनी सारी जगह यूज़ हो रहा है, कॉन्वेक्स मिरर कहाँ यूज़ होगा देख लेते हैं। कॉन्वेक्स मिरर हमारा यूज़ होता है हमारी जो कार के साइड में ऐसा मिरर लगा होता है ना, इस पर। अच्छा, ध्यान दोगे आप तो इस पे ये भी लिखा होता है कि जो ऑब्जेक्ट है वो नज़दीक दिखेंगे। अभी हमने पढ़ा था कि कॉन्वेक्स मिरर इमेज भी कैसी बनाता है, नकली। तो यहाँ पर यही, यही बात इसमें बताई होती है कि ऑब्जेक्ट जो है वो थोड़ा मिरर के ऊपर आपने लिखा हुआ देखा होगा कि ऑब्जेक्ट कैसे होते हैं, ये बताना जरा कमेंट सेक्शन में, कमेंट सेक्शन के अंदर कि जो ऑब्जेक्ट है वो कैसे दिखते हैं, ये इस मिरर के ऊपर क्या चीज़ लिखी होती है फटाफट। अब बात करते हैं सिक्योरिटी मिरर्स की जो कि एटीएम में होते हैं। वहाँ पर भी कौन से मिरर यूज़ होते हैं, कॉन्वेक्स। ये देखो, ये, ये वाला जो मिरर लगा हुआ है ना, ये कौन सा है, कॉन्वेक्स मिरर है। टाइप्स ऑफ लेंसेज, अब लेंसेज की भी बात कर लेते हैं जब मिरर हमने समझ लिया तो। देखो लेंसेज भी बहुत ही सिंपल है। कॉन्वेक्स लेंस कैसा होता है, कुछ इस शेप का होता है जैसा आपको स्क्रीन पे दिख रहा है। इसके अंदर क्या होती है, अगर हमने कोई लाइट रे पास करी तो वो कॉन्वेक्स लेंस से पास होने के बाद क्या हो रही है, इकट्ठा हो रही है। तो कॉन्वेक्स लेंस कैसा होता है, कर्व्ड आउटवर्ड्स, आउटवर्ड्स की तरफ कर्व्ड होता है, थिकर होता है सेंटर में, मतलब बीच में देखो मोटा है, ये देखो बीच में सेंटर में मोटा है और साइड साइड से पतला है, ठीक है। यहाँ पर क्या हो रही है, जो भी लाइट रे आ रही है वो मर्ज हो जा रही है, मतलब यहाँ से लाइट रे आई, ये एक साथ जैसे ही कॉन्वेक्स मिरर से निकली एक साथ मर्ज हो गई, मिल गई है एक साथ। तो इसी चीज़ को बोलते हैं हम लोग मर्ज होना, इसी को बोलते हैं हम लोग कन्वर्जिंग लेंस। तो हम लोग जो हमारा कॉन्वेक्स लेंस है इसे कन्वर्जिंग लेंस भी बोलते हैं, ठीक है। अब कॉन्वेक्स लेंस कैसी इमेज बना पाता है, रियल इन्वर्टेड यानी कि उल्टी, और इमेज कैसी होगी, हमेशा लार्ज, जो कि the image is large and appears close to the lens. हमें लेंस के नज़दीक दिखती है इमेज और लार्ज दिखती है। अब बात करते हैं कॉन्केव लेंस की। कॉन्केव लेंस और कॉन-, कॉन्वेक्स लेंस के अंदर याद कैसे रखें, बहुत ही सिंपल है, दोबारा वही केव वाली कहानी है। कॉन्केव में देखो क्या था, केव, इसमें भी क्या है, केव, दोनों साइड केव आ गया, यहाँ से भी केव, यहाँ से भी केव, तो ये हो गया कॉन्केव। कॉन्केव में क्या होता है, जो भी लाइट रेज पास करते हो ना आप इस कॉन्केव लेंस से, वो क्या हो जाती हैं, बाहर की तरफ बहुत ज़्यादा क्या हो जाती हैं, डाइवर्ज हो जाती हैं। तो कॉन्केव लेंस कैसा होता है, कर्व्ड होता है अंदर की तरफ, अंदर की तरफ ऐसे कर्व्ड होता है, ठीक है। वाइडर एजेस होती हैं, मतलब कोने कोने पे ये मोटा है, यहाँ यहाँ पर देखो मोटा है। आप Mouse के कर्सर को देखो, ये है Mouse का कर्सर, यहाँ पर देखो क्या है, ये साइड साइड से ऊपर और नीचे यहाँ यहाँ पे मोटा है, बीच में पतला है। तो थिन क्या है सेंटर में और वाइड क्या है एजेस पे। अब ये क्या करता है, जो भी लाइट रे आप पास करोगे कॉन्केव लेंस से वो क्या हो जाएगी, डाइवर्ज हो जाएगी। डाइवर्ज होने का मतलब क्या है, जैसे आपने एक लाइट रे को पास करा, वो क्या हो जाएगी, जैसे ही वो कॉन्केव लेंस से पास होगी वो फैल जाएगी, इधर उधर चली जाएगी। तो इस चीज़ को बोलते हैं हम लोग डाइवर्ज होना। जैसे एक ये लाइट रे आई, ये बहुत सारी हो गई, जैसी पास हुई कॉन्केव लेंस से, इसको बोलेंगे हम लोग डाइवर्ज होना। इसी वजह से हम लोग कॉन्केव लेंस को डाइवर्जिंग लेंस भी बोलते हैं। लेकिन कैसी इमेज फॉर्म होती है कॉन्केव लेंस से, हमेशा वर्चुअल यानी कि फेक इमेज फॉर्म होती है।
इरेक्ट यानी कि हमेशा स्ट्रेट इमेज फॉर्म होती है और जो इमेज है वो लार्ज होगी और लेंस के पास बिल्कुल भी नहीं दिखेगी। अब बात करते हैं सनलाइट की। What is this sunlight? Sunlight क्या होती है? वाइट लाइट। बोलोगे अरे हमें तो देखने में येलो लगती है। हाँ भैया, सनलाइट तो येलो ही होती है, आप कैसे वाइट लाइट बता रहे हो? अरे मोटू लाल, सनलाइट तो ब्लू कलर की भी होती है, ऑरेंज कलर की भी होती है, वॉयलेट कलर की भी होती है और ग्रीन कलर की भी होती है। सुनने में बड़ा अजीब लग रहा है ना? बिल्कुल लग रहा होगा। देखो सनलाइट एक वाइट लाइट होती है। जो भी वाइट लाइट होती है ना उसके अंदर सेवन कलर्स आते हैं। अब ये सेवन कलर्स कौन से होते हैं, इनको एक ट्रिक बताता हूं आपको याद करने की। हम लोग कैसे याद करते हैं विबग्योर की फॉर्म में, V I B G Y O R. अब ये जो वी है, वी का मतलब क्या होगा, आई का मतलब क्या होगा, और, और यहाँ पर वी का मतलब क्या है, आई का मतलब क्या है, बी का मतलब क्या है, जी का मतलब क्या है, और वाई का मतलब क्या है, ओ का मतलब क्या है और आर का मतलब क्या है, हम समझ जाएंगे। देखो जब भी हम लोग सनलाइट को एक ग्लास प्रिज्म से पास करेंगे, इस टाइप का आपको एक प्रिज्म लेने है, इससे पास करना है सनलाइट को, तो आपको ऐसे कलर्स निकलते हुए दिखेंगे, सच में दिखते हैं। अभी एक्सपेरिमेंट भी मैं आपको करके दिखाऊंगा इस वीडियो के अंदर, टेंशन मत करो। सबसे पहले देखो, सबसे पहले हमने क्या देखा कि जो सनलाइट है वो एक वाइट लाइट है और इस वाइट लाइट के अंदर सेवन कलर्स होते हैं। कौन कौन से? विबग्योर वाले। अब विबग्योर की फुल फॉर्म क्या होती है? Violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red. Trick क्या थी कि सनलाइट क्या होती है? White light. White light के अंदर कितने कलर होते हैं? सेवन। उन सेवन कलर्स को याद कैसे करना है? विबग्योर के नाम से। विबग्योर का मतलब क्या होता है? Violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red. तो यहाँ पर वॉयलेट इस तरीके से आपको दिखता है, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red. अब चलते हैं एक बार एक्सपेरिमेंट थोड़ी सी देर में देखेंगे, लेकिन उससे पहले हम देखते हैं कि ये जो विबग्योर वाली चीज़ है इसी की वजह से रेनबो फॉर्म होता है। अच्छा भैया, अरे बड़ी मज़ेदार बात है ये तो। लेकिन मैंने एक चीज़ नोटिस करी है भैया, रेनबो तभी फॉर्म होता है जब बारिश हो रही होती है। वेरी गुड मोटू लाल। देखो अभी हमने देखा कि अगर हमें सनलाइट जो है वो एक वाइट लाइट है, उसके अंदर चेक करना है कि ये विबग्योर वाले सारे कलर्स हैं या फिर नहीं हैं। इसके लिए हमें किस चीज़ की ज़रूरत पड़ी थी? एक प्रिज्म की। अब जो बारिश होती है ना, यानी कि रेन ड्रॉप्स होती हैं, वो भी किसकी तरह एक्ट करती हैं? They also act like this prism. Sir कैसे? देखो इस प्रिज्म के अंदर से लाइट गई, बाहर निकली तो हमें सेवन कलर्स देखने को मिले। ऐसा ही होता है बारिश के बूंदों के अंदर भी। ये एक रेन ड्रॉप है, वाइट लाइट आई, इसके अंदर जाते ही सेवन कलर्स इससे निकलने लगते हैं। तो आपने नोटिस करी होगी एक ऐसी जगह जहां पर बारिश हो रही हो और सूरज की रोशनी आ रही हो, वहां पर ऐसे रेनबो फॉर्म हो जाता है। और ये जो रेनबो होता है इसके अंदर कितने कलर्स होंगे? सेवन कलर्स होंगे विबग्योर वाले, और कुछ इसी फॉर्म में होंगे कि नीचे वॉयलेट होगा, फिर उसके बाद इंडिगो, फिर ब्लू, फिर ग्रीन, फिर येलो, फिर ऑरेंज, फिर रेड, इसी फॉर्म में होंगे। ऐसा नहीं है कि नीचे रेड हो गया और ऊपर वॉयलेट हो गया, नहीं, बिल्कुल सेम इसी फॉर्म में होंगे। अब हम लोग देखते हैं हमारा एक्सपेरिमेंट।
सर क्या व्हाइट लाइट के अंदर भी सेवन कलर होते हैं?
व्हाइट लाइट के अंदर सेवन कलर्स होते हैं, वो होते हैं विबग्योर वाले कलर्स। अब इसके लिए हम लोग एक बहुत ही सिंपल सा एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं, वो है ये एक्सपेरिमेंट। यहां पर आप देख सकते हो, दिस इज न्यूटन्स डिस्क, इसके अंदर सेवन कलर्स हैं। अब मैं आपको मैजिक दिखाने वाला हूं। तो आपने देखा कैसे ये जो सेवन कलर्स थे ये डिसअपियर हो गए। अब ये डिसअपियर क्यों हुए? क्योंकि white light consist seven colour, VIBGYOR जिसे बोलते हैं हम लोग, और ये हमारा न्यूटन्स डिस्क वाला एक्सपेरिमेंट होता है complete. I hope Newton's disc experiment से आप सारी चीज अच्छे से समझ गए होंगे। क्या न्यूटन्स डिस्क हम घर पे भी बना सकते हैं? बिल्कुल। एक गोल सा पेपर कट कर लो, उसमें यही सेवन कलर्स कर दो, जैसे ही आप जोर से उसे घुमाओगे वाइट से आपको वो कन्वर्ट होते हुए दिख जाएंगे सारे कलर्स। यहीं पे हमारा चैप्टर खत्म होता है, लेकिन आप सबके लिए होमवर्क के लिए क्वेश्चन है कि वर्चुअल इमेज क्या होती है। अगर आपको इस चैप्टर के नोट्स चाहिए, सैंपल पेपर चाहिए या शाउट आउट चाहिए, कैसे मिलेगा? बहुत सिंपल है, आपको कुछ नहीं करना, चैनल को सब्सक्राइब करना है, सब्सक्राइब के साथ में एक ज्वाइन का बटन है, उस पर क्लिक करके मेंबर बन जाना है। तो आपको क्या मिलेंगे इस चैप्टर के नोट्स, ये सारे इंपॉर्टेंट नोट्स, साथ में सैंपल पेपर, मतलब जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं इस चैप्टर के जो एग्जाम में आते हैं वो सारे, और साथ में शाउट आउट भी मिलेगा। तो see you in the next video, thanks for watching. फटाफट वीडियो को कर दो लाइक, सब्सक्राइब और अपने दोस्तों के साथ शेयर।